हेलो दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है Dr. Rajesh Verma के यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो का, अर्थात इस वीडियो का जो विषय है वो है जरणऔर इसकी समस्याएं, यानी कि जो बुढ़ापा हमारा आता है उस समय हमें कौन-कौन सी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, ये वो रास्ता है, हमें भी तय करना है, आपको भी तय करना है, और जो चले गए वो भी इसी रास्ते से गुजर कर गए। तो वो आप कुछ कर लीजिए ना, कुछ, कुछ नहीं काम आता है जब ये बुढ़ापा आता है। कोई बात नहीं, ये नेचुरल है, ये प्राकृतिक है, ये जरण होना है, ये डिजनरेशन आपकी बॉडी का, हमारे शरीर का होना है। लेकिन जब ये होता है तो अगर हमें पहले से इस बात का ज्ञान हो कि इन इन समस्याओं का सामना हमें करना पड़ सकता है, तो हम उन समस्याओं की जो इंटेंसिटी है उसको कम करने की कोशिश कर सकते हैं। हमारे जीवन का वो पड़ाव, वो अंतिम पड़ाव को हम एक गुणवत्तापूर्वक जीने की कोशिश कर सकते हैं। यही उद्देश्य है। दूसरी बात, जैसे मैंने आपको बताया, ना पैसा काम आता है, ना दोस्ती काम आती है, ना रिश्ते काम आते हैं, ना नाते काम आते हैं जब ये कमबख्त बुढ़ापा आता है। क्योंकि उस समय आपको स्वयं केवल एक चीज काम आती है, वो है आपकी मानसिक स्थिति। This is known as your psychological setup. अगर ये मजबूत है, आप यहां से मजबूत हैं, तो दोस्तों आप अपने उस अंतिम पड़ाव पर आने वाले समस्याओं का, चुनौतियों का डट कर मुकाबला कर सकते हैं। अगर आप यहां से मजबूत नहीं हैं तो आप धीरे-धीरे टूटते चले जाएंगे और जो अंतिम जो समय सभी का आता है, पंच तत्वों में आप विलीन हो जाएंगे। अगर आप यहां से मजबूत है तो भी आप पंच तत्वों में विलीन होंगे, लेकिन आप जीवन जो रहेगा आपका वो एक गुणवत्तापूर्ण क्वालिटी लाइफ रहेगी, कष्ट आपको कम होंगे। तो दोस्तों चलिए हम शुरुआत करते हैं आज की जो हमारी वीडियो है। आज का हमारा विषय है जरणऔर इससे संबंधित समस्याएं। स्टार्ट करते हैं दोस्तों। देखिए, ये जो फोटो लगा है ये एक रिप्रेजेंटेशन इमेज है। इस इमेज के माध्यम से आपको ये समझाने की कोशिश की गई है कि जब शरीर में जब बदलाव आते हैं तो किस प्रकार से आपका चेहरा कैसे बदल जाता है। आप देख सकते हैं झुर्रियां आ जाती हैं चेहरे पर या गर्दन पर आप देखिए, और आंखें थोड़ी सी अंदर धंसने लगती हैं, हालांकि ये बुजुर्ग हैं जिनकी ये फोटो मैंने यहां लगाई है, इनके चेहरे पर जो वृद्धावस्था है बहुत गहन रूप से दिखाई नहीं दे रही है, क्योंकि ये एक ड्राइंग है। तो दोस्तों, हम इन्हीं चीजों से संबंधित अगली स्लाइड्स में चर्चा करने जा रहे हैं कि क्या-क्या समस्याओं का सामना हमें फेस करना पड़ता है। गीता जो एक यूनिवर्सल ग्रंथ है, उससे संबंधित हम बात अगर करें तो वो क्या कहती है बुढ़ापे के बारे में, जरण के बारे में, उम्र बढ़ने के बारे में। चैप्टर दो, अध्याय दो और श्लोक तेरह वो क्या कहता है? देहिनो अस्मिन्यथा देहे कुमारम यौवनम जरा तथा देहांतर प्राप्ति धीरस्त्र न मुह्यति। भाई मैं संस्कृत का नहीं हूं तो मैं श्लोक को उस लय से नहीं गा पाऊंगा, लेकिन फिर भी मैं पढ़ सकता हूं श्लोक को। इसका अर्थ क्या है, क्या कहना चाहते हैं भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को इस श्लोक के माध्यम से? वो कहते हैं कि अर्जुन, जिस प्रकार शरीरधारी आत्मा इस शरीर में, जो वर्तमान आपका शरीर है, इसमें बाल्यावस्था से तरुणावस्था और फिर वृद्धावस्था में निरंतर अग्रसर होता रहता है। ये आपका शरीर है, ये बदलता रहता है, ठीक उसी प्रकार मृत्यु होने पर अगर आप जब ये शरीर का डिजनरेशन पूरी तरह से हो जाता है और जब मृत्यु हो जाती है तो क्या होता है, आत्मा दूसरे शरीर में चला जाता है, जो कि एक नया जन्म होता है। और धीर व्यक्ति, जो व्यक्ति धीर है, जो कॉन्शियस है, जो इसके अंदर पेशेंस है, जो स्टेबल है, ये आपकी बात जो मैं कर रहा हूं सारे साइकोलॉजिकल ट्रेट्स हैं ये। भगवान श्री कृष्ण वही बात कहते हैं, जो धीर का मतलब है जो स्टेबल है, किसी सुख और दुख में कहीं पर उसके अंदर परिवर्तन नहीं आता है, वही धीर है, वही स्टेबल है। वो व्यक्ति ऐसे परिवर्तनों से विचलित नहीं होता, क्योंकि उसको पता है ये परिवर्तन अवश्यंभावी हैं, ये आएंगे ही। जब ये परिवर्तन आएंगे तो क्यों इन बातों के बारे में सोचकर चिंतित होना या दुखित होना, ये धीर व्यक्ति की बात है। यहां पर भगवान श्री कृष्ण करें तो यही बात आपको समझनी है दोस्तों, और इसका अर्थ आपको जानना है कि आपको धीर का मतलब है, धीर बनना है, धीर का मतलब है टू बी स्टेबल। समझ में आई आपको? चलिए शुरुआत आगे करते हैं परिचय से। जो मनोविज्ञान के संबंध में अगर हम aging यानी कि जरण का अध्ययन करते हैं तो उनको क्या कहा जाता है, उन मनोवैज्ञानिकों को क्या कहा जाता है, बता सकते हैं आप में से कोई? Yes, you are right dear friend, they are known as geropsychologist.
ठीक है, वो क्या है, जेरो साइकोलॉजी क्या है, वृद्धावस्था का अध्ययन का जो विज्ञान है, मनोविज्ञान है, वो क्या है? ये वो शाखा है जो उम्र बढ़ने और जीवन को गुणवत्तापूर्ण बनाने के लिए मनोवैज्ञानिक हस्तक्षेप का अध्ययन करती है। कैसे आपकी उम्र बढ़ती है, उसमें क्या कौन कौन से आपके मनोवैज्ञानिक बदलाव आते हैं और उन मनो जीवन को उस किस प्रकार से गुणवत्तापूर्ण जिया जाता है, उन्हीं का अध्ययन करना जेरो साइकोलॉजी कहला, कहलाती है। आपको जैसे मैंने बताया, ये एक अवश्यंभावी प्रक्रिया है, ये चलती ही रहेगी, वो समय आएगा ही आएगा जब आपका बुलावा आएगा उस पंच तत्वों की तरफ से, जहां पर आपको अंतिम समय में विलीन होना है। दोस्तों, ये जो प्रक्रिया होती है आपके हर क्षेत्र में होगी, चाहे वो संज्ञानात्मक क्षेत्र हो, चाहे सामाजिक हो, भौतिक हो, मनोवैज्ञानिक क्षेत्र हो, वित्तीय क्षेत्र हो, किसी भी क्षेत्र में हो, ये सभी में अवश्यंभावी प्रक्रिया होती है और पतन, शरीर पतन की ओर बढ़ता जाता है। और दोस्तों, वो कुछ नहीं है, वो अंतिम टेंट है, वो अंतिम पड़ाव है आपके जीवन का, जहां पर जीवन की रफ्तार धीमी होकर जहां से वो शुरुआत हुई थी उसी पंच तत्वों में वे विलीन हो जाता है। समस्याएं कौन-कौन सी आती हैं? सबसे पहले बात हम कहते हैं जरा चिकित्सा यानी कि गेरियाट्रिक सिंड्रोम। वो क्या होती है दोस्तों? उस सिंड्रोम के अंदर जब व्यक्ति को यह अनुभव होने लगे, जटिल स्वास्थ्य स्थितियां होने लगे आपके साथ, जैसे घबराहट होने लगे, आपके यूरिनेशन पर, मूत्र पर नियंत्रण ना हो, बार-बार जाना पड़े, आपको गिरने की संभावना हो, आपको अल्सर हो, ये सारी चीजों को जब आपको भय लगने लगता है कि मुझे ऐसा हो जाएगा, तो उसको हम बोलते हैं गेरियाट्रिक सिंड्रोम। ये डब्ल्यू एच ओ कहते हैं कि व्यक्ति को ऐसा लगने लगता है कि अब मेरा समय आ गया है और ये समस्याएं मुझे हैं, तो उसको क्या होने लगा, लक्षण दिखाई देने लगते हैं, जिसको हम गेरियाट्रिक सिंड्रोम कहते हैं। आपके अंदर जो आर्टरीज हैं, आपकी जो वेन्स हैं, जिनको हम धमनियां कहते हैं, वो सख्त होने लगती हैं, जिसके कारण से क्या होता है, हृदय अपना रक्त समय पर, हर ऑर्गन पर और उतनी क्वांटिटी में जितनी उसको रिक्वायरमेंट है नहीं पहुंचा पाता है और उसकी रफ्तार धीमी हो जाती है, जिसके कारण से क्या होता है, जो आपकी ऑर्गन्स हैं, जो आपकी प्रणाली सिस्टम है, वो भी काम करना कम कर देंगी, क्योंकि उनको जो रिक्वायर्ड रक्त है, ब्लड है, वो मिल नहीं पाता है। आगे देखिए, मांसपेशियां और हड्डियों में कमजोरी आने लगती है, जिसके कारण से चोट लगने की संभावना बढ़ जाती है।
पाचन तंत्र में संरचनात्मक स्ट्रक्चरल चेंज आते हैं, परिवर्तन आते हैं, जिसके कारण से जो पाचन प्रक्रिया है उसमें बदलाव आ जाता है और कब्ज होने की शिकायत ज्यादातर देखी जाती है। आपका जो ब्लैडर है, मूत्राशय जिसको कहते हैं, वो बहुत फ्लेक्सिबल होता है, लेकिन जब आप इस अंतिम पड़ाव पर जब पहुंचते हैं तो वो कठोर होने लगता है, जिसके कारण से क्या होता है, बार बार यूरिनेशन की आपको पेशाब करने की इच्छा होती है। एक तो आप वैसे ही शरीर से कमजोर हो और बार बार पेशाब जाना पड़ता है, उससे क्या होगा, आपको गिरने की, चोट लगने की संभावना भी बढ़ती जाती है। अगर आपको ये प्रश्न डाउटफुल लग रहा है कि मूत्राशय के कठोर होने से, ब्लैडर के हार्ड होने से क्यों कष्ट होता है, तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में डालकर आप ये डाउट मुझसे पूछ सकते हैं या इंटरनेट पर आप सर्च कर सकते हैं। अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मुझे खुशी होगी और मैं उसको आपके डेली लाइफ से रियली से जुड़े उदाहरण देकर आपको मैं समझाऊंगा। आगे बढ़ते हैं। सूचना प्रसंस्करण यानी कि इंफॉर्मेशन जो प्रोसेसिंग है वो बिल्कुल धीमी हो जाती है, क्योंकि ब्रेन काम करना स्लो हो जाता है। जब प्रोसेसिंग ढीली धीमी हो जाती है तो आपकी रिस्पॉन्स टाइम, रिएक्शन टाइम भी कम होने लगता है। और वही अक्सर आपने देखा होगा, जब आपने दादा दादी को आप आवाज़ देते हो, कोई बात आप उनको समझाते हो, तो वो कुछ समय लेते हैं उसके रिप्लाई करने में। वो जानबूझकर ऐसा नहीं करते। दोस्तों, प्यारे प्यारे बच्चों, ये आपको समझना होगा, क्योंकि उनकी मानसिक संरचना ऐसी होती है कि वो ऐसा करने के लिए मजबूर हो जाते हैं और जिससे उनके का समय सामने कुछ प्रत्यक्षण संबंधी समस्याएं उत्पन्न होने लगती हैं। आगे देखिए, साठ वर्ष की जब आयु होती है, जब व्यक्ति पहुंच जाता है सिक्सटी की एज में, तो जो उसकी दूरदृष्टिता होती है यानी फार साइटेडनेस है, वो स्थिर हो जाती है, स्टेबल हो जाती है और चीजों को साफ-साफ देखने के लिए उसे चश्मे की आवश्यकता पड़ती है। ठीक है, और उसकी जो दृष्टि है वो धुंधली हो जाती है क्योंकि लेंस सख्त हो जाता है। और वृद्धावस्था में जितनी भी ज्यादातर जो दृष्टि संबंधी रोग होते हैं उसका मुख्य कारण होता है ग्लूकोमा। आगे देखिए, दांत क्षय होने लगते हैं, मसूड़े आपके कमजोर होने लगते हैं। तो दांत जो आपके क्षय होते हैं उसका जो मुख्य कारण है वो बहुत सारे कारण होते हैं उसके होते हैं। और <clears throat> दोस्तों, आपको एक बात मैं यहाँ बताना चाहता हूं, जो मानव का जो दांत है वो लगभग 200 वर्ष तक ऐसे के ऐसे इंटैक्ट रह सकते हैं, अगर उनको बहुत सारी बीमारियों से, टिश्यूज से टिश्यू डिजनरेशन से, जिसको हम कहते हैं बैक्टीरिया से अगर बचा के रखा जाए तो। ये बहुत बड़ी बात है आपकी। और जो उसका कारण क्या होता है, जो टूथ के अंदर टिश्यू होते हैं, हमारे खान पान से, जीवन शैली से और बहुत सारी चीज़ों से वो डीके होना शुरू हो जाते हैं, जिसके कारण से जो शरीर दांत के अंदर ब्लड वेसल्स होते हैं, जो खून की जो रक्त वाहिकाएं होती है, टिश्यूज होते हैं, जो ब्लड सप्लाई करते हैं दांत को, वो कम हो जाते हैं, जिसके कारण से दांत का क्षय होने लगता है, वो खराब होने लगते हैं और इसी से दांत गिर जाते हैं दोस्तों। और जिसके कारण से जो वृद्ध लोग हैं पेरीडेंटल नामक बीमारी से सफर करते हैं, जो कि बहुत ज्यादा लोगों में, उम्र दराज लोगों में ये पाई जाती है। त्वचा अपनी लोच, जो लस्टर है, वो चमक है, वो स्किन है आपकी, जिसमें आप बहुत गर्व किया करते थे, लोगों के सामने बताते थे कि मैं कितना गोरा या गोरी हूँ और मेरी त्वचा कितनी चमक रही है, वो अब अपनी लोच और उस चमक को वो खोने लगती है, जिसके कारण से क्या होता है, उस पर सूखापन आ जाता है, उस पर झुर्रियां आ जाती हैं, उस पर रैपिंग होने लगती है, फटने वो लगती है, दरारें उसके अंदर फटने लगती हैं, जिसके कारण से बार बार खुजली करने की इच्छा होती है। ये नेचुरल है आपका। यौन संबंधी गतिविधियां में उतनी दिलचस्पी नहीं रहती जो पहले कभी हुआ करती थी, खास करके जब आप किशोरावस्था में थे, क्यूरियोसिटी थी यौन संबंधी रिलेशंस बनाने की आपकी, अब उसके अंदर बहुत ज्यादा इंटरेस्ट नहीं रहता, क्योंकि ये पार्ट भी आपका डिजनरेट होने लगता है। अपने आप को कम आंकने की भावना, सेल्फ वर्थ, यानी मेरी कोई वैल्यू नहीं रही अब, मैं क्या वैल्यू इस घर में, मैं बोझ हूं इस समय, क्या रोल है मेरा यहां पर, ये सारी जो भावनाएं होती हैं वृद्धों में क्या करती हैं, उनके अंदर होपलेसनेस और हेल्पलेसनेस यानी कि लाचारी और निराशा की भावना को बढ़ा देती है, जिसके कारण से वो डिप्रेशन में कई बार चले जाते हैं, उनको दुख होने लगता है और परेशान से रहने लगते हैं। वृद्ध जो है आमतौर पर कुछ बीमारियों से ग्रसित पाए जाते हैं, जैसे उच्च रक्तचाप है, हाई ब्लड प्रेशर होता है, मधुमेह डायबिटीज है, ओस्टियो आर्थराइटिस या ब्रोंकियल ब्रोंकियल अस्थमा आदि से वो बहुत सारी समस्याओं का वो सामना करना उनको पड़ता है। दोस्तों देखिए, घर पर अगर वो आपकी बेटी बिना ब्याही बेटी है उनकी, वृद्धों की, या उनका बेटा या उनका जो दामाद है वो शराबी है, उनकी आर्थिक स्थिति कमजोर हो जाती है क्योंकि रिटायर हो जाते हैं, जीवन साथी कोई बीमारी से जूझ रहा है या जीवन साथी की मृत्यु हो चुकी है, या बच्चे जो कभी उनके पास रहा करते थे, उनकी गोदी में खेला करते थे, उनकी लोरियों से सुनकर वो सोया करते थे, उनकी किलकारियां दिन रात गूंजा करती थी, आज वो घर पर नहीं है, उनसे दूर रहते हैं, या किसी कारण बच्चा बीमार है या मृत्यु हो चुकी है, या कभी-कभी जिस घर के आप मालिक थे, खून पसीने से सींच कर जिस घर को, आशियाने को आपने खड़ा किया था, आज उसके आप मालिक नहीं रहे, इत्यादि इत्यादि के कारण वृद्ध क्या होते हैं, सैड महसूस करते हैं, दुख महसूस करते हैं, उनको कष्ट होने लगता है इन बातों को सोचकर। वृद्धों को लगता है कि उनकी बीमारी और आर्थिक निर्भरता के कारण वो बार-बार बीमार रहते हैं, नेचुरल है, ये प्रक्रिया है नेचर की, तो वो क्या करते हैं, वो निर्भर हो जाते हैं। जब बीमार होते हैं, लाचार हो जाते हैं, तो अपने परिवार पर वो निर्भर हो जाते हैं, जिसके कारण से उनको लगता है कि इन चीज़ों के कारण उनके परिवार के उनके सदस्य, वही बच्चे जिनको आपने अपने पसीने से, खून से, मेहनत से तराशा है, वो आपको नज़रअंदाज करने लगते हैं। तो देखिए इस समय आपको कितना कष्ट होगा दोस्तों। ये नेचुरल है, ये आएगा ही आएगा। तो इसलिए जब अगर आपको इन समस्याओं के बारे में ज्ञान है तो आप अपने आप उन आने वाली समस्याओं, चुनौतियों से लड़ने के लिए अपने आप को आप तैयार कर सकते हैं। दोस्तों देखो, स्वाद कलियां यानी कि जो टेस्ट बड्स हैं उनके संख्या में कमी आने लगती है, तो भोजन है आपको स्वादहीन लगने लगता है। और जब आप भोजन स्वादहीन लगने लगता है तो उसको भोजन को कम करते हैं, भोजन कम कर लेते हैं तो माल न्यूरिशमेंट होने लगता है आपको, और पूरी तरह से न्यूट्रिशन नहीं मिलता है, आप अपने आप कमजोर होने लगते हैं। देखिए आगे, 30 से 60 वर्ष के जो बीच का समय है उसमें आपने सूंघने की क्षमता होती है वो टॉप मोस्ट होती है। लेकिन जब अपने चरम पर होती है इस समय, जब आप 80 साल की उम्र में पहुंचते हैं तो ये क्षमता बहुत तेजी से नीचे गिरती है। तो आपको बहुत ज्यादा खुशबू, सुगंध और जो और भी जो स्मेल होती है हर तरह की, उनके अंदर सूंघने की आपकी क्षमता कम होती है और वो कम आपको उनका अंदाजा लग पाता है कि क्या ये चीजें हैं और इनकी क्षमता या किस चीज से ये सुगंध ऐसी आ रही है। बुजुर्गों को कम या ज्यादा तापमान सहन करने मुश्किल होती है। अगर बहुत ज्यादा गर्मी हो जाए, बहुत ज्यादा ठंड हो जाए तो उनको बहुत मुश्किल होने लगती है। शरीर क्योंकि कमजोर हो चलता है तो उनको उस तापमान से, उस वातावरण से समायोजन करने में परेशानी का सामना करना पड़ता है। और एक और समस्या आती है टर्मिनल ड्रॉप की। दोस्तों ये क्या है? मृत्यु, मौत के आने से, पंच तत्वों में विलीन होने से कुछ दिन, कुछ महीने या कुछ सप्ताह, कुछ साल पहले व्यक्ति को की जो आईक्यू है, उसकी जो इंटेलेक्ट एबिलिटी है, इंटेलेक्चुअल इंटेलिजेंस क्वोशंट है, वो बहुत तेजी से गिर जाता है। और जब जिस समय वो तेजी से गिरता है उसी को हम टर्मिनल ड्रॉप कहते हैं। दोस्तों इसके साथ साथ छोटी छोटी एक दो और समस्याएं बता देता हूं। शरीर की जो हाइट है वो कम हो जाती है। पुरुषों में ज्यादातर एक इंच और महिलाओं में लगभग दो इंच तक। ये कमाल की बात है ना, क्यों कम हो जाती है हाइट ये? बिल्कुल सही जवाब दिया आपने। इसलिए कम होती है कि जो आपकी जो बैकबोन है वो सिकुड़ जाती है, और वो जब सिकुड़ जाएगी तो आपकी हाइट जो है कम हो जाती है।
आपका हार्ट जो हृदय है वो स्लोली स्लोली बीट करता है, उसकी पंपिंग स्लो हो जाती है। अगर आप बहुत तेज एक्सरसाइज करते हो, स्ट्रेनियस एक्सरसाइज आप करने लगते हो और एक युवा आपके साथ सेम इंटेंसिटी एक्सरसाइज करता है, तो ऑलमोस्ट उसका जो हार्ट है, युवा का जो हार्ट है, वो 200 बीट्स पर मिनट की गति से धड़केगा, जबकि एक बुजुर्ग का जो हार्ट है वो ऑलमोस्ट 125 बीट्स पर मिनट की गति से वो धड़केगा। ठीक है, जो आपका रिब केज है, जो आपकी पसलियां हैं, वो हार्ड हो जाती हैं। ठीक है, उनके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी कम हो जाती है। जब फ्लेक्सिबिलिटी कम हो जाती है तो लंग्स को फूलने में वो कम अलाउ करती हैं, लंग्स को फूलने नहीं देंगी आपको, अगर क्योंकि हार्ड हो गई तो लंग्स अगर फुलाओगे आप तो फूलने नहीं देंगी, जिससे क्या होगा, श्वसन से रिलेटेड सांस लेने से समस्याएं ज्यादा उत्पन्न होने लगती हैं। और एक अंतिम बात और करता हूं आपके साथ, जो किडनीज है वो ऑलमोस्ट जब 90 साल की उम्र में व्यक्ति पहुंचता है, लगभग दो तिहाई वो सिकुड़ जाती हैं, वो छोटी हो जाती हैं। अगर सपोज कीजिए आपकी किडनी का वजन अगर एक तरह से 100 ग्राम था, तो अब वो ऑलमोस्ट अब 90 वर्ष की उम्र में आप पहुंचोगे तो वो केवल मात्र 25 ग्राम की रह जाएगी, वो सिकुड़ जाएगी उसके साइज में। और अंतिम बात है आपकी जो ब्रेन है वो भी श्रिंक हो जाता है, और जिसके कारण से उसकी ब्रेन की क्षमता कम हो जाएगी, उसका वेट भी कम हो जाता है। दोस्तों ये थी कुछ समस्याएं। जब आप बुजुर्ग वृद्धावस्था में पहुंचोगे, जब आप बुजुर्ग होगे तो इन समस्याओं का सामना आपको करना पड़ सकता है। लेकिन मेरी एक सलाह, आप अपना जीवन शैली को बढ़िया गुणवत्तापूर्ण बनाकर आप इन समस्याओं चुनौतियों से पार पा सकते हो। ये मेरे संदर्भ जहां से मैंने ये मटेरियल लिया। अगली हमारी वीडियो रहेगी परिवर्तनशीलता एक परिचय, वेरिएबिलिटी, थोड़ा सा स्टेटिस्टिक्स का ये पार्ट आया है कि वेरिएशन क्या होता है, वेरिएबल वेरिएबिलिटी क्या होती है, उसके बारे में अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे। दोस्तों तब तक के लिए अगर आप मुझसे कुछ बात करना चाहते हैं, मेरे इस वीडियो के बारे में कुछ कहना चाहते हैं, मेरे कमेंट बॉक्स में लिखिए। अगर कमेंट बॉक्स में आप नहीं लिखना चाहते हैं तो डायरेक्टली आप Verma Sujit at the rate of Yahoo dot com पर लिख सकते हैं। मुझे आपकी सजेशंस का और खास करके क्रिटिकल कमेंट्स का हमेशा इंतजार रहता है दोस्तों, और मुझे बड़ी खुशी होती है जब कोई मेरी वीडियो में कमी निकालता है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो क्या करना है, जो हम हमेशा आप करते आए हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए या उनके साथ शेयर कीजिए जो मनोविज्ञान को समझना चाहते हैं। और वीडियो को कमी लगती है दोस्तों तो मेरे साथ शेयर कीजिए, मैं आपका बहुत बहुत आभारी रहूंगा। इसी के साथ दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत हृदय की गहराइयों से धन्यवाद।